अगर आपको मेरे दौरा बनेगे हर एक वीडियो देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई भी पेसा नहीं लगता इससे आपको ये फाइदा होगा जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी नोटिफिकेस से सबसे पहले आपके मुबाइल पॉन तक आएंगी और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकेंगे नमस्कार भाईयों मैं आपका दोस्त मोहित पारिक और आप देख रहे हैं आपका आपना यूट्यूब चैनल विकानेर बर्ड इन्फॉर्मिशन दोस्तो आज के इस वीडियो की थमनेल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्मियों की वज़े से कुछ फिमेल ने अंडो पर नहीं बेट पाती है काफी बार दोपेर में जब तेज गर्मियों होती है उस वक्त वो अंडो पर नहीं बेटती या रात के समय भी काफी बार फिमेल जो है वो अंडो पर नहीं बेटती इसे में काफी भायों के दिमा पाख में सवाल आता है कि भाई female दोपेर के समय या रात के समय अंडो पर क्यों नहीं बेठ रही और अगर ये अंडो पर नहीं बेठेगी तो क्या अंडे खराब हो जाएंगे या बच्चे नहीं निकलेंगे या बच्चे मर जाएंगे ये सवाल तो दोस्तों काफी important है और का कि कि अंदर का temperature भी हाई होने लगता है अंदर काफी ज़्यादा घर्मी होने लगती है इस वज़े से female जो है उनके अंदर नहीं बेठ पाती और इसी जी सी बात है अगर female अंडो पर नहीं बेठती उस समय जो है और भाई के दिमाग में ये सवाल आएगा कि क्या अगर female उन काफी भाईयों को जरूरत है तो वीडियो का सुरू करते हैं वीडियो के साथ आखिर तक बने रहें और भी आपके दिमाग में जो भी सवाल है वो कमेंट आप जरूर करें काफी भाई नराज हो रहे होंगे कि मुहित भाई अभी कमेंटों के जवाब नहीं देते तो दोस् दोस्तों यह है कि जो भी bird एग ले करता है जो भी female एग ले करती है वो दोस्तों अपने हिसाब से temperature के हिसाब से उस अंडों पर बेटती है काफी बार हम देखते हैं कि जैसे female ने 7 एग ले किये उसमें से 4 एक खराब हो जाते हैं या काफी बार एक भी एक खराब नहीं होता य अंडों को सेखते अंडों पर बेड़ते हैं असल में क्या है कि गर्मियों के समय इस वक्त सभी exotic bird का ओप season है इस वक्त जादा तर भाई जैसे कि मैं भी अपने किसी भी bird से बेडिंग नहीं लेता हूं सभी bird को मैंने घिष्ट दे दिये तीन मंत के लिए या चार मंत के तो इसे में क्या होता है पूरे साल जब bird breeding करते हैं तो उनकी जो कम्या होती है वो भी पूरी हो जाती है और गर्मियों में अंडे भी खराब नहीं होते एक बार दोस्तों मैंने गर्मियों में bird से बेडिंग ले थी उस वक्त मुझे काफी नुक्सान हुआ था जो अंडे थ है कि गर्मियों में अपने bird से बेडिंग लेने का कोई भी मतलब नहीं है अगर हम अपने bird से ब्रेडिंग लें तो अंडे खराब होंगे बच्चे भी मरेंगे हमारे पास अच्छी ब्रेडिंग भी नहीं आएगी साहत में हमारे birds भी कमजोर होंगे तो इसे देखते हुए गर्मियों में अपने bird को रेष्ट दे देनी चाहिए और यह जो दिक्कत है यह उनी भायों के वहां आ रही है जिन्होंने अभी तक अपने bird को रेष्ट नहीं दी है और दोस्तों काफी बार क्या होता है कि बर्ड अपने हिसाब से अंडो पर बेढ़ते हैं जब टेंपरेचर अंडो पर बेढ़ने लाइक होता है उसी वक्त वो अंडो पर बेढ़ते हैं काफी बार जैसे तेज गर्मी होती है उसमें बड अंडो पर नहीं बेड़ते बड को पता होता है कि भाई इस अंडे को कितना temperature देना है वो उसी हैसाब से उस एक को temperature देते हैं जैसे कि थोड़ी देर जब अंडो पर वो बेड़ते हैं गर्मी की वज़े से ज़़ए अंडे ठंडे नहीं होते इसे में कुछ टाइम अंडो पर बेड़ेंगे जब एक का जो temperature है वो प्रोपर रहेगा उसमें वो वापिस बाहर आ जाते हैं फिर थोड़ी देर बाद में अंडो पर बेड़ते हैं या काफी बार तेज गर्मी होने के कारण वो सुब्य के समय अंडो पर बेड़ते हैं या शाम के समय बेड़ते हैं या रात के समय भी बेड़ते हैं तेज दोपेर में उस समय नहीं बेड़ते हैं ऐसे में दोस्तों काफी बार तो अंडे खराब नहीं होते हैं इसका कारण यह होता है कि तेज जब गर्मी होती है तो अंडा अंदर से सूख जाता है तेज गर्मी की वज़े से अंडा सूख जाता है और आप जानते हैं कि जब जादा बारिस होती है अवाम में पानी की मातर जादा हो तो समय भी अंडा खराब हो जाता है बच्चा अंदर मर जाता है तो दोस्तों जो प्रोपर जो अंडे का temperature होता है वो बर्ड जो है वो provide करते है उस एक को इसके अलावा दोस्तों बर्ड अंडो पर नहीं बेड़ते इसके और भी काफी reason होते है कुछ मैं आपको और भी बताता हूँ काफी बार क्या होता है कि जैसे कि बजीश पेर पर बेठना छोड़ देती है अंडो को बाहर फेंग देती है या कई बार केज़े पिंजरे को मटकी को ब्रेडिंग बोक्स को अगर हम हिला देते हैं उस समय भी बड्ड जो डिश्टेप हो जाते हैं और अंडो पर बेठना छोड़ देते हैं इसके अलवा काफी बार हम बार ब्रेडिंग बोक्स को मटकियों को खोलते हैं तब भी बड्ड परेशान हो जाते हैं काफी बार हमारे पिंजरे के पास बिल्ली चुवे या और भी कही तरीके के सिकारी पक्सी आ जाते हैं उस मज़े से भी बड्ड उनसे डर कर अंडो पर बेठना छोड़ देते हैं और ब और ओप सिजन में मेरा बस यही फोकस रहता है कि अपने बड्ड की वो सभी कम्या पूरी करूं जो कि मैं ब्रेडिंग सिजन के दोरा नहीं कर पाया हूं तो दोस्तों काफी बार मैंने देखा हैं कि फिमेले गर्मियों की वज़े से अंडो पर बेठी रहती है और अंडो प बागी दोस्तों बजी स्पेरेट के एग लेक अंडे के साथ से आठ दिन के बाद आप उस अंडे को उठा कर टोर्च के उपर रखें अंधेरे की जगे जाकर उस अंडे की फटेलिटी भी चेक कर सकते हैं उस अंडे में अगर आपको रेड नेस दिखेगी या रेड आपको धागे नुमा जोय भाग दिखेगा तो आप समझ आना की भाई बच्चे की बनने की शुरुआत हो शुकिएं काफी बार अंडा बलेक पर जाता है काफी बार अंडा अंडा अंडर से खाली होता है पीला दिखाई देता है 7-8 दिन के बाद ऐसे में वो अंडा खराब है आज के इस video में इतना ही आपको आज के वीडियो केसा लगा system को लाइक करें अपने सारे दोस्तों में विडियो की लिंक भी сिर करें ताकि आज के इस video से उन्हें भी कुछ benefit हो सके तो बाइर बाइर फ्रेंडS पिर मिलते हैं ये वीडियो नहीट घुंप के साथ झाल झाल झाल